नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel RBSE online classes में। आज हम बात करेंगे आपके गणित विषय के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये जो आपको प्रश्न दिखाए जा रहे हैं, आपकी जो पुस्तक है, नई पुस्तक जो इस बार लगी है, आपकी बुक है जो नई वाली, उसके हिसाब से बताए गए हैं। तो आप नई वाली किताब के हिसाब से इस प्रश्नों को देखें और आपको प्रश्न नंबर बताए गए हैं, आपकी बुक से ही हैं, कुछ एग्जाम्पल हैं और कुछ एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं। आप इनको देखिएगा तो आपको ये समझ में आ जाएंगे। तो ये जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहे हैं, ये प्रश्न वैदिक गणित के हैं। उसके बाद वास्तविक संख्याएं हैं, बहुपद हैं। ये बहुपद के जो आपको जैसे दिखाई दे रहे हैं, आपको वैदिक गणित के अंदर निखिलम विधि से वर्ग और घन निकालना और ध्वजांक विधि से भाग करना आपका ये करना है। उसके बाद वास्तविक संख्याओं में एक्सरसाइज दो पॉइंट एक में जो क्वेश्चन नंबर तीसरा और पाँचवा है, एक्सरसाइज दो पॉइंट दो में एग्जाम्पल तीसरा है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तीसरे का चौथा और पांचवा है। वहीं एक्सरसाइज दो पॉइंट तीन में एग्जाम्पल दूसरा है और क्वेश्चन फर्स्ट है। उसके बाद एक्सरसाइज दो पॉइंट चार में क्वेश्चन सेकंड का तीसरा और विविध के अंदर चौथा और नौवां प्रश्न। इसी तरह आपको बहुत सारे क्वेश्चन दिखाए गए हैं। आपको ये जो दिखाई दे रहे हैं ये तीसरी एक्सरसाइज है, तीन पॉइंट एक, तीन पॉइंट दो और तीन पॉइंट छः से हैं। वहीं ग्राफ के अंदर दो सवाल बताए गए हैं जो आपके छः नंबर के आते हैं, जिसमें एग्जाम्पल सातवां है, चार पॉइंट एक से पहले जो सातवां एग्जाम्पल दिया गया है। वहीं क्वेश्चन नंबर थर्ड है जो एक्सरसाइज चार पॉइंट एक का है। उसके बाद समांतर श्रेणी के पाँच पॉइंट दो और पाँच पॉइंट तीन के कुछ क्वेश्चन और एग्जाम्पल बताए गए हैं। उसके बाद छठी एक्सरसाइज, सातवीं एक्सरसाइज में सात पॉइंट एक में से आपको पता है छः नंबर का क्वेश्चन आता है, तो उसमें से जो एग्जाम्पल है चौथा, दसवां और बारहवां। वहीं सात पॉइंट एक का जो प्रश्नावली का प्रश्न है छठा, सोलहवां, अठारहवां, इक्कीसवां, छब्बीसवां, सत्ताईसवां और तीसवां। वहीं सात पॉइंट दो में से एग्जाम्पल चौदहवां और क्वेश्चन दूसरा। उसके बाद आठवीं प्रश्नावली में से जो एक ही प्रश्नावली आठवीं, उसमें से एग्जाम्पल और बताए गए हैं। उसके बाद आपकी नौवीं प्रश्नावली है ज्यामिति, उसमें से भी छः नंबर का सवाल आता है, तो नौ पॉइंट एक का एग्जाम्पल दूसरा और छठा और क्वेश्चन सातवां, बारहवां और चौदहवां। नौ पॉइंट दो में से आपको एग्जाम्पल नौवां बताया, एग्जाम्पल पाँचवां और छठा और क्वेश्चन नंबर छः, आठ और ग्यारह, बारह ये बताए गए। दसवीं प्रश्नावली में से दस पॉइंट दो में से महत्वपूर्ण बताया गया है। उसके बाद ग्यारहवीं प्रश्नावली है जिसके अंदर आपको ग्यारह पॉइंट दो में से एग्जाम्पल दूसरा, पाँचवां और क्वेश्चन आठवां। एक्सरसाइज ग्यारह पॉइंट तीन में से एग्जाम्पल चौथा, छठा, सातवां और क्वेश्चन पंद्रहवां। वहीं ग्यारह पॉइंट नीचे ये तीन की जगह चार है, इस चार में से एग्जाम्पल सातवां, दसवां, ग्यारहवां और क्वेश्चन तीसरा और छठा, तीसरा और छठा बताया गया है। इसके बाद में आपको प्रमेय है ग्यारह पॉइंट एक, ग्यारह पॉइंट दो और ग्यारह पॉइंट आठ और नौ, ये प्रमेय महत्वपूर्ण है, आप इनको अच्छी तरह कर लें।
इसके बाद में आपको बारहवीं प्रश्नावली, तेरहवीं, चौदहवीं प्रश्नावली में से रचनाएं में से क्वेश्चन बताए गए हैं, पंद्रह, सोलहवीं प्रश्नावली में से आपको ये जो क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं जिनके आगे ई जी लिखा हुआ है वो एग्जाम्पल है, और जिनके आगे क्यू लगा हुआ है वो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है। इसके बाद में केंद्रीय प्रवृत्ति के माप हैं, ये जो क्वेश्चन है इसमें से भी छः नंबर का आता है, तो जो आपको क्वेश्चन लिखे हैं वो अच्छी तरह कर लें। उसके बाद में प्रायिकता, तो ये आपकी सभी अठारह प्रश्नावलियों के महत्वपूर्ण सवाल हैं। अगर आप इन प्रश्नावलियों को भी कर लेते हैं तो एग्जाम में बहुत अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इसको डाउनलोड करना कर सकते हैं। इन किताबों किताबों में आप इसका क्वेश्चन का टिक लगाकर आप उनको अच्छी तरह एक्सरसाइज कर लें, आप इनके अगर मैथ में अच्छे अंक बनाना चाहते हैं तो। तो आज की क्लास में बस इतना ही। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें और लोगों को शेयर करके इसके बारे में बताएं। धन्यवाद।